सो स्क्रीम्स फिफ्थ नंबर पे आप लोग का बहुत ज़्यादा स्वागत है और ये एक ही दिन का पांचवा मैच है। इससे पहले मैंने चार वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, जिसमें आपने कुछ ना कुछ देख करके उस स्क्रीम्स गेम प्ले को ज़रूर सीखा होगा कि कैसे हम लोग यहाँ पे T one T two T three lobby में खेलते हैं। उस हिसाब से आप लोग अपना स्ट्रैटेजी बना सकते हो। तो देखो गाइस, सबसे पहले यहाँ पे देखो हमने अपना यहाँ पे थोड़ा सा ड्रॉप है ना चेंज किया था। हर मैच में हम लोग ऊर्जा जा रहे थे, लेकिन इस वाले मैच में हम लोग पता है कहाँ गए, हम लोग गए पता है कहाँ, बाज़ार। यहाँ पे देखो बाज़ार पे हम चारों यहाँ पे ग्लाइड करके जा रहे हैं एंड कोशिश करने की आप लोग जब उतरो तो एक साथ उतरो। और देखो मैं फ्री लुक से मतलब थर्ड आई बटन से मैं यहाँ पे देख रहा हूँ कि बंदे लोग उतर रहे हैं कि नहीं उतर रहे। तो यहाँ पे देखो विहार बंदे गए हैं, ठीक है, विहार बंदे गए हैं क्योंकि मैंने उनका एनिमेशन देख लिया है जो डाइविंग एनिमेशन होता है। और हम लोग यहाँ पे कहाँ उतर रहे हैं, देखो हम लोग बाजार साइड उतर रहे हैं। देखो हम लोग का प्लेयर बीच में ही उतर गया एक, एंड मैं अप्रॉक्स पहुँच ही गया हूँ, एक रिलेशन आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हो, ठीक है। हाँ, लेकिन यहाँ पे मेरे को थोड़ा देर दौड़ना पड़ा गन के लिए, तो आप लोग ऐसा मत करना, आप लोग एकदम क्रेट पे ही उतरना ताकि आपको गन्स वगैरह मिल जाए। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे लूटिंग स्टार्ट कर रहे हैं। तो देखो गाइज, सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको चारों प्लेयर्स 50 से 100 मीटर्स के रेंज पे आपको रहना है और लूट कंप्लीट करना है। एंड देखो जैसे कि मैंने कहा था कि बिहार पे बंदे थे, तो यहाँ पे बिहार से फायरिंग भी आ रहा है रेड डॉट, जो कि मैंने आपको ऑलरेडी पिछले वीडियो में बता दिया था कि कैसे कैसे यहाँ पे आप लोग डिसाइड कर सकते हो, मतलब पहचान सकते हो कि बंदे किधर है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो बिहार पे बंदे थे, तो मैंने अपने प्लेयर्स को अलर्ट कर दिया एंड यहाँ पे मैंने अपने प्लेयर को बोल दिया कि हम लोग आगे जाके स्काउट कर रहे हैं और तुम लोग पीछे से कवर देना, ठीक है। यहाँ पे हम लोग अभी घुसने नहीं वाले हैं, हम लोग लॉन्ग फाइट लेंगे अभी, ठीक है, यहाँ पे, क्योंकि अंदर घुसना सेफ नहीं है। हम लोग को पता नहीं था कि कौन सा स्क्वाड है, ठीक है, कि कौन सा स्क्वाड लड़ रहा है नहीं लड़ रहा है। और देखो किलफीड में भी मॉग आ रहा था, तो हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा सतर्क हो गए, कहीं यहाँ पे मॉग तो नहीं आ गई या फिर कोई अच्छी स्क्वाड तो नहीं है। तो यहाँ पे देखो हम लोग यहाँ पे पूरी फायरिंग वायरिंग स्टार्ट कर देते हैं, क्योंकि बंदे हम लोग को दिख रहे थे, लेकिन उसको ज़्यादा डैमेज नहीं लगा क्योंकि मेरे पास स्कोप नहीं था। और राइट हैंड साइड से भी यहाँ पे गन शॉट आ रहे थे, तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा कंफर्म हो गया कि इधर से कोई बंदा नहीं आ रहा है, तो देख लिया मैंने। एंड मैंने अपने प्लेयर्स को यहाँ पे बोल दिया कि ठीक है हम लोग एक्टिव रहते हैं और हम लोग चलेंगे रश करने, ठीक है। तो यहाँ पे देखो क्या सीन होता है। अभी भी मेरे को कन्फ्यूज़न है कि कितने बंदे हैं, कितनी स्क्वाड वहाँ पे लड़ रही है नहीं लड़ रही है, क्योंकि वो लोग किसी और से फाइट कर रहे थे और हम लोग यहाँ पे थर्ड पार्टी करने वाले थे। तो यहाँ पे इन्फॉर्मेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहता है, ठीक है, तो आप लोग समझ सकते हो। तो फिर यहाँ पे मैंने बाइक उठाया और मैंने बोल दिया अपने चौथे प्लेयर को कि तू आ जा बाइक पे बैठ, चलते हम लोग यहाँ पे रश करने। लेकिन उससे पहले गाइस सबसे इंपॉर्टेंट बात, अभी हम लोग सिर्फ दो ही आगे थे और दो बंदा मेरा पीछे था, ठीक है। यहाँ पे देखो मैं हूँ और इटर्नल मेरे साथ है और दो बंदा पीछे है। तो मैं सबसे पहले क्या किया कि उन दोनों को बुला लिया अपने पास। देखो वो लोग आ रहे हैं, तब तक मैं रश पे नहीं गया, ठीक है। यहाँ पे देखो उनको आने देना, मतलब रश करने जाना तो एक साथ जाना, ठीक है। देखो मेरे 50 मीटर्स के रेंज में ही बंदा है और मेरे को बंदा दिख गया, ठीक है। यहाँ पे देखो इस वाले घर में बंदा है और वो आगे से भी बंदा आ रहा था, ठीक है। यहाँ पे देखो ये आया और मैंने एक प्लेयर को डाउन करके पूरा ख़त्म कर दिया। और इसी के साथ साथ एक और प्लेयर था, लेकिन ये प्लेयर मेरा एक प्लेयर को डाउन कर देता है, जिसके कारण हम आगे रश नहीं कर पाते, क्योंकि मैं तो पूरा रशिंग में ही जा रहा था, लेकिन मैं इनको पीछे आना पड़ा रिवाइव देने के लिए, ठीक है। यहाँ पे देखो मैंने रिवाइव भी दे दिया और यहाँ पे मैंने अपना हील भी ड्रॉप कर दिया ताकि ये अपना हील वील मार ले। और मेरे को सिर्फ एक ही बंदा दिखा था तो मैं चला गया उस पर रश करने। और देखो ये बंदा अपना लोकेशन चेंज कर लिया था एंड यहाँ पे मैं इसको आगे जा करके रश करके इसको पूरा फिनिश कर दिया। देख सकते हो गाइस कितना यहाँ पे रशिंग सिचुएशन था। हम लोग का एक प्लेयर डाउन हुआ लेकिन हम लोग ने हैंडल कर लिया। एंड जैसे हमने थर्ड पार्टी किया है, यहाँ पे भी थर्ड पार्टी हो सकता है, इसलिए मैंने अपने प्लेयर्स को कह दिया कि भाई चलो इसी घर में सब एक्टिव रहना, ठीक है, इसी घर में सब रहना, यहाँ पे हम लोग होल्ड करेंगे। एंड देखते हैं, यहाँ पे मेरे पास मेडिकेट नहीं था तो मेरे को मेडिकेट लेने का भी टाइम चाहिए था, तो सबसे पहले मैं गया घर में, ठीक है। घर में जाने के बाद यहाँ पे देखो मैंने मेडिकेट वेडिकेट मारना स्टार्ट किया और यहाँ पे मेरे पास जितना भी स्मोक था, ग्रेनेड था, सब ट्रेडिंग मैंने यहाँ पे स्टार्ट कर दी। एंड देखो मेरे पास टू एक्स है तो मैं टू एक्स अपने फ्रेंड को दे दिया क्योंकि मेरा फ्रेंड को टू एक्स चाहिए था। तो देखो यहाँ पे जो भी यहाँ पे यूटेंसिल्स है, ठीक है, स्मोक हो गया, ग्रेनेड हो गया, ये सब मैं अपने आप को अपने प्लेयर्स को दे रहा हूँ। तो आप लोग भी ऐसा करके सीख सकते हो। टिप्स एंड ट्रिक्स नंबर ये देखो यहाँ पे फायरिंग हुआ था तो यहाँ पे अब होता है हम लोग के साथ थर्ड पार्टी। एंड देखो हम लोग कैसे डील करते हैं। यहाँ पे देखो बाइक आना स्टार्ट हुआ, देखो इनेमी को पता चल गया है कि हम लोग इसी कंपाउंड में हैं। एंड हम लोग का क्या गलती था अब हम बताते हैं। देखो हम लोग एक जगह पे नहीं बैठे, ठीक है। यहाँ पे देखो हम लोग कितना उछल बुछल कर रहे हैं, ठीक। और वो, वो बंदा देखो दिख भी नहीं रहा था और ग्लिच मार दिया। मेरा सिर्फ एक एचपी बचा है मेरा, देखो एक एचपी का मैं सिर्फ बचा हूँ। एंड हम लोग का एक प्लेयर डाउन हो गया और सारा एचपी यहाँ पे देखो सब प्लेयर का डाउन है, ठीक है। देखो नेट भी कर रहा है, सब कुछ नेट कर रहा है। यहाँ पे देखो मेरा कितना एचपी का बचा हुआ हूँ। एक प्लेयर हमारा पूरी तरीके से समाप्त हो गया एंड दोनों प्लेयर का एचपी बहुत डाउन है। एक प्लेयर हम लोग का डाउन हुआ, वो एक प्लेयर को डाउन कर दिया था, लेकिन देखो गाइस कोई फ़ायदा नहीं है। मैं भी यहाँ पे मेरा एचपी भी बहुत डाउन था तो मैं कितने प्लेयर से लड़ता, इसलिए मैं भी नॉक हो गया। यहाँ पे देखो एंड अपना जो एक प्लेयर बचा हुआ था pb mix M one X, वो भी यहाँ पे फाइट करते करते मर गया। इनके चारों प्लेयर बचे हुए हैं और हम लोग का चारों प्लेयर ख़त्म हो गया। तो देखो गाइज इससे ये सीख मिलती है कि थर्ड पार्टी आप कभी करने जाओगे तो आप पे भी थर्ड पार्टी हो सकता है, तो इसका ध्यान रखना। हम लोगों ने ज़्यादा होल्ड कर लिया और फायरिंग पावर हम लोग उतना सही नहीं था, इसलिए हम लोग यहाँ पे मात खा गए। आई होप वीडियो पसंद आएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, बाय।